हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का हमारा इस यूट्यूब चैनल mission 2 पे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग प्रश्नावली 1.2 का नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। इसमें थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, फाइव और सिक्स, सेवन को इसमें कंप्लीट करने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले वाले वीडियो में मैंने एक्सरसाइज 1.2 का पिछला क्वेश्चन भी करवा दिया है, अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वहां से देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड को हम लोग देखते हैं। क्या लिखा हुआ है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के HCF और LCM ज्ञात कीजिए। ठीक है, जिसमें तीन प्रश्न दिया गया है, तीनों प्रश्न को हम लोग एक एक करके सॉल्व करेंगे। इसमें भी आप लोग को HCF और LCM दोनों निकालना है। ठीक है, तो इससे पहले वाले वीडियो में भी हम HCF और LCM निकालना सिखा दिए थे। ठीक है, तो इसमें यहाँ पे तीन अंक है। ठीक है, वहाँ पे दो संख्या दिया रहता था, यहाँ पे तीन संख्या दिया हुआ है। ठीक है, अब इसमें कैसे निकालेंगे HCF और कैसे LCM। ठीक है, तो इसका देखते हैं हम लोग। इसका पहला नंबर क्या दिया हुआ है, बारह पंद्रह इक्कीस, है ना, बारह बारह पंद्रह और इक्कीस ये दिया हुआ है। ठीक है, तो सेम पिछले क्वेश्चन के जैसा। ठीक है, सबसे पहले यहाँ बारह लिखेंगे, यहाँ पंद्रह लिखेंगे और यहाँ इक्कीस लिखेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे बारह को तोड़ने का प्रयास करेंगे, फिर पंद्रह को तोड़ेंगे, गुणन अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे। ठीक है, और इक्कीस को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, इधर रफ करेंगे हम लोग, बारह को तोड़ेंगे तो छः दूनी बारह, तीन दूनी छः, और कटेगा नहीं कटेगा, तो यहाँ लिखेंगे two into two into three करके देख लो, दो दूनी चार, तीन बारह। ठीक है, इसको भी आप तोड़ सकते हैं रफ करके। पंद्रह को जल्दी से तोड़ो तो तीन पचे पंद्रह, है ना, पाँच तीन पंद्रह, तो तीन इंटू फाइव, थ्री इंटू फाइव लिख सकते हैं। इक्कीस को तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, छोटा छोटा है तो हम लोग डायरेक्ट भी लिख सकते हैं क्योंकि उतना तो आता होगा, है ना। चलिए इसके बाद हम लोग इसमें क्या करना है, HCF भी निकालना और LCM भी। तो सबसे पहले लिखेंगे HCF, जो तीनों में कॉमन हो, जो तीनों में मिल गया हो, जो तीनों में हो, ठीक है, उसको HCF कहते हैं। तो देखो इस तीनों में क्या मिल रहा है आपका, देखो इस इस लाइन में, इस लाइन में, तीनों लाइन में देखो क्या मिल रहा है, ये देखो तीन मिल रहा है ना, मिल रहा है ना, तो HCF कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। चलो इतना तो आसान था। अब इसके बाद LCM निकालना है, ये तो HCF हो गया, इसलिए LCM। तो LCM कैसे निकलता है, सेम उसी जैसा। आपको क्या करना है, जो मिल गया बाद में लिखना, पहले जो नहीं मिला उसको लिखो। टू इंटू टू, ये दोनों नहीं मिला था, पाँच भी नहीं मिला था और सात भी नहीं मिला था। मिला क्या था दोस्तों, तीन। तो क्या तीनों वाला तीन लिखेंगे, नहीं, जो मिल गया उसको एक बार लिखेंगे, तो कितना लिखेंगे, तीन। चलो अब यहाँ गुना करो जल्द से, दो दूनी चार, चार पचे बीस, है ना, बीस सते कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस तिया, एक सौ चालीस तिया चौदह तिया बयालीस, चार सौ बीस, कितना हो जाएगा, चार सौ बीस। तो समझ में आ गया, ये हो गया HCF, ये हो गया LCM। बस कितना आसान है, ठीक है, कितना आसान है। आप लोग इसको ज़्यादा हार्ड मत लीजिए, बहुत ही आसान है ये सब। चलो इसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं।
हटा देते हैं इसको, आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को देखने वाले हैं। टू में क्या लिखा हुआ है, सत्रह, तेईस और उनतीस। ठीक है, देखिए यहाँ पे प्रश्न आपका दिया हुआ है सत्रह, उनतीस, उनतीस। तो आपको सत्रह लिखना है एक जगह, तेईस लिखना है, उनतीस लिखना है, सेम पिछला प्रश्न के जैसा। ठीक है, अब इसको कैसे करेंगे, तो सत्रह को हम लोग गुणनखंड करेंगे, फिर तेईस को करेंगे, उनतीस को करेंगे। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि ये होगा ही नहीं, क्योंकि सत्रह कोई टेबल में आ नहीं रहा है, तेईस भी कोई टेबल में नहीं आ रहा है, उनतीस में नहीं आ रहा। अब क्या करें, कुछ तो करना होगा। अच्छा अब देखो इसमें इसमें हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, एक इन गुना सत्रह, इसको एक गुना तेईस और एक गुना उनतीस, बिल्कुल लिख सकते हैं, चूँकि सत्रह एक सत्रह, तेईस एक तेईस और उनतीस एक उनतीस है ना, तो बिल्कुल लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे, अब HCF आप लोग को क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, चूँकि वन सब जगह मिल रहा है। ठीक है, कुछ लोग क्या करते हैं ना कि इसमें कुछ मिल ही नहीं रहा जी तो HCF जीरो लिख दो, तो ये गलती है। ठीक है, यहाँ पे HCF वन हो जाएगा। LCM, LCM कैसे निकलेगा, LCM तो आप लोग बचपन से सीखते आ रहे हैं। तो क्या करेंगे, जो नहीं मिला वो लिखेंगे, तेईस लिखेंगे, उनतीस लिखेंगे, और जो मिल गया उसको एक, एक लिखो भी ना लिखो बात बराबर है, क्योंकि जो भी संख्या आता है, ठीक है, उसको एक से गुना करने पे सेम क्वेश्चन सेम संख्या आता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लिखिए मत लिखिए। सत्रह को तेईस से पहले गुना करेंगे जल्दी से, सत्तर इक्कीस, सात बच्चा दो, तीन एक तीन, दो पाँच, इक्यावन, सत्रह तीन सत्रह दूनी चौंतीस, एक पाँच चार नौ और तीन, तीन सौ इक्यानवे हो गया दोस्तों। ठीक है, अब ये उनतीस से गुना करेंगे, चूंकि ये दोनों गुना हो गया, अब उनतीस से करेंगे तो उनतीस से सेम यही क्वेश्चन करो, तो क्या हो जाएगा, नौ एक नौ, नौ नौ इक्यासी का एक, हाथ बचा आठ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और आठ कितना होता है पैंतीस, इंटू दो एक दो, नौ दूनी अठारह का आठ, हाथ बचा एक, दो तिया छः और एक सात, तो नौ दो एक तीन और आठ पाँच तेरह का तीन, हाथ बचा एक, सात तीन दस और एक ग्यारह, तो ग्यारह तैंतीस नौ। देखो दोस्तों इसका प्रश्न आंसर है या नहीं, देखो आंसर जो होता है ना बुक के पीछे होता है, ठीक है, आप लोग वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो देख लेते हैं, ठीक है, कि हमारा गुना में कुछ गलती तो नहीं है ना। चलो एक बार देख लेते हैं। ग्यारह उनचालीस, तीन सौ उनचालीस, ये क्यों हो रहा है, ग्यारह थर्टी नाइन लिखा हुआ है यहाँ पे और ग्यारह थ्री थ्री नाइन लिखा हुआ है, तो कुछ तो गड़बड़ तो नहीं ना है, देख लो एक बार जी।
हमको लग रहा है यही आंसर होगा, ठीक है। एक बार फिर से मिला लेते हैं, सत्रह है ना, सत्रह का सत्रह, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह दूनी चौंतीस, एक पाँच चार पाँच नौ तीन, ठीक है। अब यही चीज़ को उनतीस से करना करें, नौ एक नौ, नौ नौ इक्यासी एक हाथ बचा आठ, नौ कट नौ तीन सत्ताईस और आठ, सत्ताईस और आठ, सत्ताईस और आठ कितना होता है, सात आठ पंद्रह, ठीक है, पैंतीस, ठीक है। फिर यहाँ पे दो एक का दो, नौ दूनी अठारह, हाथ बचा एक, तीन दूनी छः एक सात, ठीक है, नौ दो एक तीन, आठ पाँच तेरह का तीन, हाथ बचा एक, सात तीन दस ग्यारह, हाँ इतना ही होगा। आपके प्रश्न में ग्यारह तैंतीस लिखा हुआ है तो वो गलती है, ठीक है, यही आंसर होगा। तो यहाँ पे कितना लिख देंगे, ग्यारह तैंतीस नौ, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया LCM इसका। इसके बाद इसका थर्ड नंबर प्रश्न देखते हैं। थर्ड नंबर क्या है, हाँ आठ नौ और पच्चीस, इसको हटा देते हैं। हम्म चलिए थर्ड क्या बताएं, आठ नौ पच्चीस, थर्ड नंबर आठ नौ और ट्वेंटी फाइव, तो लिखेंगे आठ एक जगह, नौ एक जगह, ट्वेंटी फाइव एक जगह। अब इसको आठ को तोड़ेंगे, नौ को तोड़ेंगे और पच्चीस को तोड़ेंगे अभाज्य गुणनखंड के रूप में, ठीक है। चलो तो आठ को लिख सकते हैं two into two into two, बिल्कुल तोड़ सकते हैं एकदम साइड में इधर, चार दूनी आठ, दो दूनी चार, और दो से जाएगा नहीं जाएगा तो दो दो इंटू दो इंटू, ठीक है। नौ को थ्री इंटू थ्री, ठीक है, पच्चीस को पाँच इंटू पाँच, आप तोड़ सकते हैं साइड में, रफ कर सकते हैं। तो ये हो गया। अब बताइए इसका HCF कितना होगा, HCF क्या मिल रहा है इसमें, क्या मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है। अब क्या होगा, तो याद करो पिछला क्वेश्चन, ठीक है, जब कुछ नहीं मिलता है तो इसके आगे वन दे सकते हैं हम लोग, वन इंटू, तो HCF क्या हो जाएगा, HCF वन हो जाएगा, है ना, ठीक है। और बाकी तो कुछ मिल नहीं रहा है तो HCF one. LCM, LCM में क्या लिखेंगे, जो नहीं मिला उसको लिख देते हैं, two into two into two तीन बार, थ्री इंटू थ्री दो बार, थ्री इंटू थ्री, पाँच इंटू पाँच दो बार, ठीक है। अब सबको जल्दी से गुना कर दो तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, ठीक है, तो चौबीस यहाँ तक आ गया, चौबीस लिख दो इधर, पाँच पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, तो पचहत्तर को चौबीस से गुना कर दो, तो चार पच्चीस बीस, हाथ बचा दो, पाँच दूनी दस, दो बारह, और सात चौके अट्ठाईस के आठ, हाथ बचा दो, सात दूनी चौदह, चौदह और दो सोलह, तो ज़ीरो, आठ दो दस का ज़ीरो, हाथ बचा एक, छः एक सात और एक आठ और एक आठ, अठारह सौ, कितना हो जाएगा, अठारह सौ इसका LCM हो जाएगा। तो ये था हम लोग का इसका कितना का, थ्री का तीनों क्वेश्चन, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग इसका फोर देखते हैं, इस एक्सरसाइज का फोर नंबर क्वेश्चन हटा दे इसको। हम्म चलिए इसका फोर नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, HCF three zero six comma छः सौ सत्तावन बराबर नौ दिया हुआ है, ठीक है, और LCM तीन सौ छः छः सौ सत्तावन ज्ञात कीजिए, ठीक है। बहुत ही important, very very important question है दोस्तों, और बहुत ही आसान है, ठीक है। बस एक फार्मूला आप लोग को याद रखना है, जो फार्मूला हम पहले बता चुके हैं, क्या जांच करने वाला, क्या बताए थे, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर HCF into LCM, ठीक है। ये फार्मूला है, इसको लिख लो एक जगह, ठीक है। ये फार्मूला है, हम यहाँ साइड में लिख देते हैं, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर HCF into LCM, ये होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा, अब इस प्रश्न को बनाएंगे कैसे, देखो लिखा हुआ है प्रश्न फोर में, देखिए आप लोग यहाँ से सॉल्यूशन कर देते हैं हम। हाँ, लिखा हुआ HCF, HCF comma तीन सौ छः कॉमा कितना लिखा हुआ है, छः सौ सत्तावन, छः सौ सत्तावन बराबर नौ दिया हुआ है, ठीक है, और LCM ज्ञात करना है। तो इस तरह का जो बना हुआ है ना, देखिए इसका मतलब ये HCF दिया हुआ है और LCM आपको निकालना है, ठीक है। और दो संख्या दिया हुआ है, मतलब पहली संख्या और दूसरी संख्या दिया हुआ है। पहली संख्या जो जो बीच में दिया हुआ है ये पहली संख्या दिया हुआ है, कितना, तीन सौ छः। दूसरी संख्या क्या दिया हुआ है आप लोग बताइए जल्दी से, दूसरी संख्या आपको दिया हुआ है छः सौ सत्तावन। ये चीज़ क्लियर हुआ या नहीं हुआ? देखो फिर से HCF जो दिया हुआ ये ब्रैकेट में दिया हुआ है, इसको भूल जाओ, ठीक है। ये दो संख्या दिया हुआ है, ये नौ जो दिया हुआ है ना यही HCF है, ठीक है। और LCM, LCM आपको निकालना है। देखो LCM बराबर वाट किया हुआ है, ठीक है, हाँ। तो और यहाँ पे दो संख्या दिया हुआ है, पहला संख्या ये, दूसरा संख्या ये, आपका ये चीज़ इतना दिया हुआ है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ रहा है। अब हम लोग फार्मूला का प्रयोग करेंगे। फार्मूला क्या लिखा हुआ है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर HCF into LCM, ठीक है। तो देखो यहाँ क्या करेंगे, क्योंकि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर HCF into LCM, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम नोट कर लो इसको, ठीक है। आपका एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन रहता है। कहने का मतलब कि जो पेपर छपता है ना, उसका क्या बोलेंगे उसको, फेवरेट क्वेश्चन है ना। तो बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है। चलो, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल मतलब कि दो संख्या जो दिया हुआ है, पहले संख्या 306, दूसरी संख्या छः सौ सत्तावन, दोनों को क्या करना है, गुणनफल। देखो गुना कर दिए ना, कर दिए ना। चलो H C F, H C F कितना था, नौ। बताओ LCM तो निकालना है, LCM तो दिया ही नहीं है, तो LCM के जगह में LCM लिख देंगे। इतना में तकलीफ कुछ कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ये गुना में ना तो इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो लिखेंगे तीन सौ छः इंटू छः सौ सत्तावन डिवाइड नौ बराबर LCM। आप गुना करके भी कर सकते हैं, थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो हम लोग यहाँ से काटने का प्रयास करेंगे। अब देखो ये गुना में तो, तो पहले ये गुना में था ना, तो इधर लेके आए तो ये डिवाइड में हो गया, ठीक है, इधर गुना वाला भागा में हो जाता है। अब देखो इसको काटेंगे, इससे काटो या इससे काटो, चलो इसी से काट लेते हैं। तो देखो नौ से चला जा रही है, देखो नौ तिया सत्ताईस, कितना बचा तीन, नौ चौके छत्तीस, तो चौंतीस हो गया। अब चौंतीस इंटू छः सौ सत्तावन को गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा LCM। साइड में कर लेते हैं, इधर छः सौ सत्तावन को चौंतीस से गुना करो, सात चौके अट्ठाईस, हाथ बचा दो, पाँच चौके बीस और दो बाईस, हाथ बचा दो, छः चौके चौबीस और दो छब्बीस, कोई दिक्कत नहीं। अब सात तिया इक्कीस के एक, हाथ बचा दो, पाँच तिया पंद्रह, सोलह सत्रह, सत्रह का सात, हाथ बचा एक, छः तिया अठारह और एक उन्नीस। अब इसको जोड़ दो, आठ दो एक तीन, छः छः और सात कितना होता है तेरह का तीन, हाथ बच्चा एक, दस और दो बारह का दो, हाथ बच्चा एक, तो बाईस तैंतीस आठ। क्या आंसर आ जाएगा इसका, बाईस तैंतीस आठ बराबर LCM। इसका मतलब क्या हुआ, L C M is equal to बाईस तैंतीस आठ, ये आंसर हो गया। ठीक है, हम लोग का प्रश्न में यही चीज़ पूछ रहा था कि HCF दिया हुआ है नौ और पहली संख्या दिया हुआ है तीन सौ छः, दूसरी संख्या दिया हुआ है छः सौ सत्तावन, तो बताइए LCM क्या होगा। तो हम लोग उसको निकाल दिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है दोस्तों और बहुत ही इम्पॉर्टेंट समझो इसको, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर का एकदम फेवरेट है ये क्वेश्चन, एकदम हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन देता ही है। ठीक है, चलो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, इसको हटा देते हैं। चलिए दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। क्या लिखा हुआ है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या सिक्स एन अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। तो देखते हैं, ठीक है, इसका क्या रूल है। सबसे पहले हम रूल को यहाँ पे लिख दिए, यदि कोई संख्या जीरो पर समाप्त होना चाहती है तो उसका n अभाज्य गुणनखंड के में कम से कम एक बार दो गुना पाँच आना चाहिए। ठीक है, अगर कोई भी कोई भी संख्या ले लो, ठीक है, जैसे मान लो ना यहाँ पे पंद्रह ले लो, ठीक है, पंद्रह में अगर उसमें दो गुना पाँच एक बार भी आ जाए ना तो समझ लो कि उसका जो n, जहाँ पे n यहाँ पे अगर पावर में दो रहे, तीन रहे, पाँच रहे, ठीक है, तो उसका जो अंत में आएगा जीरो आएगा। जैसे कि मान लो ना यहाँ पे अगर हम बीस लिख देते हैं, अगर इसको तोड़ते हैं तो कैसे लिखेंगे, दो गुना दो, दो दूनी चार, पच्चीस बीस। देखो दो गुना पाँच एक बार आ रहा है ना, तो इसका मतलब क्या कि ये जीरो आएगा ही, है ना। तो वही चीज़ बता रहा है यहाँ पे क्वेश्चन, क्या बोल दिया, सिक्स एन, है ना, क्या बोला, सिक्स एन। तो पहले हम लोग को देखना होगा सिक्स अगर तोड़ते हैं तो दो गुना पाँच के रूप में आता है, तो वो देखते हैं। तो सिक्स को तोड़ते हैं सबसे पहले, दो तीन या छः, नहीं, यहाँ पे दो गुना तीन आ जा रहा है, तो क्या ये होगा, क्या ये जीरो पर समाप्त होगा कभी? नहीं होगा। इसी संख्या के जगह में जैसे यहाँ पे सिक्स एन लिखा हुआ है ना जी, अगर यहाँ पे दस एन रहता, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग का सिक्स एन दिया हुआ है, यहाँ पे अगर दस एन रहता तो आपका समाप्त हो जाता। क्यों? क्योंकि दस को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, दस को अगर तोड़ते हैं तो दो गुना पाँच यानी पाँच इंटू टू एक बार आ जा रहा है, आ जा रहा है, आ जा रहा है, तब हम लोग इसको समझेंगे कि ये शून्य पे समाप्त तो होगी, लेकिन ये कभी समाप्त नहीं होगी, ठीक है। इसको हटा देते हैं, आपका प्रश्न ऐसे बनाना है यहाँ तक, हाँ, इसलिए लिखेंगे अतः सिक्स का गुणनखंड करने पर दो गुना पाँच के रूप का नहीं है, अर्थात यह जीरो पर कभी समाप्त नहीं हो सकती किसी भी प्राकृतिक संख्या के लिए। इतना आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ये कितना है, फाइव के लिए, समझ में आ गया, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए बच्चों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं, ठीक है। प्रश्न दिया हुआ है, व्याख्या कीजिए कि सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह प्लस तेरह और सात इंटू छः इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू वन प्लस फाइव भाज्य संख्या है, क्यों है, ठीक है। तो इससे पहले आप लोग को जानना होगा कि भाज्य संख्या होता क्या है, ठीक है, और अभाज्य संख्या क्या होता है, दोनों चीज़ को समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले भाज्य से पहले ना हम अभाज्य को समझते हैं, ठीक है। क्या अभाज्य संख्या, अभाज्य अभाज्य संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जो जो संख्या खुद का टेबल में और एक का टेबल में जो कटे उसको अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे जैसे पाँच ले लो, पाँच किस किस चीज़ से कट रहा है, पाँच से और एक से, दो ही चीज़ से, किसी अन्य से नहीं कटना चाहिए, ठीक है। अगर ये किसी तीसरी संख्या से जिस दिन कटने लगा ना तो ये भाज्य संख्या हो जाएगा, समझ में आ रहा है, ठीक है। इसी तरह से और भी ले लो, मान लो ना यहाँ पे ग्यारह ले लेते हैं। अब बताओ ग्यारह जो टेबल किस कौन कौन से टेबल में आता है, एक और ग्यारह का, और कोई टेबल में आता है नहीं, तो इसी संख्या को हम लोग क्या कहेंगे, अभाज्य संख्या कहेंगे। अभाज्य जब क्लियर हो जाएगा तो भाज्य बहुत ही आसान है, एकदम आसान, ठीक है।
तो ये हो गया। और भी कोई संख्या ले लो, जैसे कि ले लो तेरह, तेरह किस किस से कट रहा है, एक और तेरह, और कोई भी किसी तीसरी संख्या से कट रहा है क्या? नहीं कट रहा है। अब हम लोग भाज्य सीखेंगे। भाज्य क्या होगा? जिस दिन जो भी संख्या होगा, ठीक है, जो भी संख्या होगा, अगर वो अपना टेबल और एक का टेबल और उस दोनों के अलावा किसी तीसरे टेबल से कटने लगेगा ना, तो उसको हम लोग भाज्य संख्या कहेंगे। जैसे जैसे मान लेते हैं हम लोग छः, देखो छः किस किस से कट रहा है, छः से कट रहा है, एक से कट रहा है, क्या दो ही चीज़ से कट रहा है? नहीं, इसमें और भी कट रहा है, किससे? तीन से कट रहा है। देखो और भी कट रहा है, किससे? दो से। देखो दो के अलावा किसी तीसरी या चौथी संख्या से कटने लगेगा, उसको हम लोग भाज्य संख्या कहेंगे। क्लियर? और भी कुछ ले लो, जैसे कि बारह, बारह किस किस से कट रहा है? देखो बारह से भी कट रहा है, एक से भी कट रहा है, और किससे कट रहा है? चार से कट रहा है ये, और तीन से भी कट रहा है, ठीक है। और किससे कट रहा है? चार तीन बारह, छः से भी कट रहा है, देखो छः से भी कट रहा है, दो से भी कट रहा है, देखो कितना सारा संख्या से कट रहा है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जब अपना टेबल और खुद का टेबल के अलावा किसी तीसरी संख्या से जिस जो कटने लगेगा वो भाज्य संख्या कहलाएगा। तो अब समझ में आ गया कि भाज्य संख्या क्या है, अभाज्य संख्या क्या है। तो जल्दी से बताइए आप लोग एक से बीस तक में कौन कौन से भाज्य है, कौन कौन से अभाज्य संख्या है, ठीक है, कमेंट करके जरूर से बताइएगा हमको। चलो अब इस, इस बेसिक को हम समझ लिए, तो ये हमारा सिक्स नंबर बहुत ही आसान है, एकदम आसान, ठीक है। चलो इसको हटा देते हैं। अब सिक्स नंबर हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं। हाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखा हुआ है, सात इंटू ग्यारह, इसको लिख लेते हैं पहले। सॉल्यूशन सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह प्लस तेरह, ठीक है। ये संख्या भाज्य है क्यों है, ये चीज़ पूछ रहा है। और दूसरा इधर और भी एक चीज़ बोल दिया है, क्या बोला है, सात इंटू छः इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक, यही ना है, हाँ, प्लस पाँच। तो ये संख्या भाज्य है क्यों है? हम तो भाज्य मतलब बता दिए कि ए, अपना और खुद का टेबल के अलावा किसी तीसरी संख्या से जिस दिन कटने लगेगा वो भाज्य संख्या कहलाएगा, ठीक है। अब देखो इसमें से हम इसको क्या करेंगे ना, इसमें देखो तेरह को कॉमन ले लो, तेरह के कॉमन ले लो, हाँ तेरह को कॉमन ले लो, तो क्या बचेगा अंदर, क्या बचेगा, सात बचेगा इंटू ग्यारह बचेगा, तेरह तो निकल गया, तो यहाँ पे क्या बचा, वन बचा, और प्लस ये तेरह निकल गया तो क्या बचा, वन, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब क्या करेंगे यहाँ पे तेरह इंटू अंदर वाला कितना निकलेगा, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, एक का सतहत्तर और एक अठहत्तर, ठीक है। अब देखो ये क्या हो गया, तेरह इंटू अठहत्तर, तो ये क्या अपना टेबल और एक ही टेबल से सिर्फ कट रहा है? नहीं, ये तो तेरह से भी कट रहा है, अठहत्तर से भी कटेगा ये, जो भी मतलब मान लो कि जो भी गुना करने पे जो भी आएगा, ठीक है, जो भी आएगा इसको गुना करने पर, तो वो संख्या तो तेरह से भी कटेगा, अठहत्तर से भी कटेगा, दो से भी कटने वाले, देखो अठहत्तर दो से भी कटेगा, देखो ये दो से भी कटेगा, और मान लो ना एक से भी कटेगा, तो कितनी संख्या सारी संख्या से कट रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये भाज्य संख्या है, ठीक है। इधर आते हैं हम लोग, इसमें से पूरा संख्या में से हम लोग किसको कॉमन ले ले, देखो इसमें भी पाँच है ये, और इस देखो दो पार्ट में है ये बटा हुआ, एक पार्ट दो पार्ट, तो दोनों में पाँच कॉमन ले लेते, पाँच कॉमन ले लो, सात इंटू छः इंटू चार, एक है ना, एक तो बच जाएगा ना यहाँ, एक गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक प्लस एक, ये होगा। अब क्या करेंगे, पाँच इंटू सबको गुना करो जल्दी से, तीन दूनी छः, छः चौके चौबीस, चौबीस हो गया, चौबीस और सात छक बयालीस, चौबीस और बयालीस को गुना करो, चार दूनी आठ, हाथ बचा, अच्छा नहीं बचेगा ना <laughs> बेकार बचा दे रहे हैं हम लोग, दो दूनी चार, चार चौके सोलह, हाथ बचा एक, चार दूनी आठ और एक नौ, छियानवे, आठ छः चार दस और दस, एक सौ आठ, कितना हो गया एक सौ आठ, ये एक सौ आठ हो गया, और ये एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ नौ, कितना हो जाएगा एक सौ नौ। अब बताइए ये क्या भाज्य संख्या या अभाज्य संख्या, बताइए। इसमें एक को नहीं देखना है, हम लोग को दोनों को देखना है। किसको देखना है, दोनों को देखना है, क्योंकि पाँच तो हम लोग अभाज्य संख्या जानते हैं, लेकिन ये क्या देखो पाँच से भी कटेगा ना, ये संख्या जो गुना होकर आएगा वो संख्या पाँच से भी कटेगा, एक सौ नौ से भी कटेगा और एक से भी कटेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये देखो तीन संख्या से कटने लगा। हम क्या बोले थे, दो के अलावा किसी तीसरी संख्या से जिस दिन कटने लगेगा वो क्या हो जाएगा, भाज्य हो जाएगा। तो ये समझ में आ गया होगा कि ये भाज्य है, ठीक है। बस इतना ही चीज़ हम लोग को करना था। इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको हटा देते हैं, इतना बना लेंगे तो हो जाएगा आप लोग का। चलिए बच्चों अब हम लोग इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं, ठीक है। लिखा हुआ है किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, पथ मतलब होता है रास्ता, ठीक है। इस मैदान के चक्कर को लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान को एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। इसका मतलब क्या है कि रवि जो है ज़्यादा स्पीड दौड़ता है ना। मान लीजिए कि वे एक वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, तो कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे, ठीक है। इस प्रकार का प्रश्न में दोस्तों आप लोग का दोनों का दोनों का जो समय लगता है, इन दोनों को आप लोग का LCM निकालना होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक वृत्ताकार पथ है इस टाइप से और एक जो सोनिया है और रवि यहाँ से स्टार्ट किया और एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 लग रहा है, सोनिया को, और रवि को कितना लग रहा है, 12 मिनट लग रहा है, ठीक है। तो ये कहाँ पर मिलेंगे, ठीक है, ये एक चक्कर लगाने में कहाँ पर मिलेंगे, ठीक है, यही चीज़ क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, कितने समय बाद वे पुनः मिलेंगे, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो देखिए इसका आप लोग को सॉल्यूशन कैसे करना है वो ध्यान दीजिएगा। दोनों का LCM निकालना है, ठीक है। तो देखिए 18 और 12 का क्या कर देंगे, LCM निकाल देंगे। तो 18 12 के LCM निकालेंगे कैसे, पहले 2 से कटेगा, 9 दूनी 18, 6 दूनी 12, और जा रहा है कहाँ, 3 से जा रहा है, 3 तीया 9, 2 तीया 6, और जा रहा है। अब देखो कोई भी टेबल से नहीं जा रहा है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, टू इंटू थ्री इंटू, है ना, टू इंटू थ्री इंटू फिर थ्री इंटू टू गुना कर देंगे। तो दो तिया छः, बारह छः तिया, रुको, दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, यानी कि छत्तीस मिनट बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप आंसर लिख दीजिएगा छत्तीस मिनट बाद, ठीक है। अच्छा एक मिनट, मिनट बाद, तो ये 36 मिनट बाद क्या मिलेंगे, एक ही स्थान पर मिलेंगे। तो ये हो गया आप लोग का आंसर, इतना आप कर देंगे तो हो गया, ठीक है। तो ये था दोस्तों इस एक्सरसाइज का पूरा क्वेश्चन, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। और आगे भी इसी तरह से अगला एक्सरसाइज का वीडियो आप लोग का प्लेलिस्ट में सारा चीज़ डाला गया है, सारा चैप्टर को, ठीक है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। प्रत्येक चैप्टर का अलग-अलग प्लेलिस्ट बना दिए गए हैं, वहाँ से आप लोग सारे चैप्टर को देख सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।